हाई गाईज वेलकुम बैक तो में चैनल कैसे हो आपसा आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ और ये मुझे बहुत जादा डिफरेंट और अच्छा वला लगा क्योंकि ये है पॉमी ग्रेनिट वेनेगर वला शेंपू मैंने शेंपू में पॉमी ग्रेनिट और वेनेगर का कॉंबिनेशन नहीं देखा तो भी है इसको ट्राइ करना तो बनता ही बनता था और येंटल बोटैनिक्स ब्रैंड में कोई फॉर्स टाइम नहीं यूज कर रही अल्रेडी मैं इनका एक फेसवाच यूज कर चुकी हूँ बहुत टाइम पहले वीडियो अल्रेडी अप्लोड़ेड है नहीं देखें आप लोग ने तम आपको लिंक प्रोवाइट कर दोगे इस वीडियो का आप जाके जरूर चकाउट कर लेना ब्रैंट बहुत अच्छा क्योंकि इसके अदर पैरमिंस नहीं है सलफेट नहीं है मिनरल ओल नहीं है और यह अनुमल टेस्टिंग नहीं किया हुआ बिल्कुल प्यॉर और नाच्रल ओल्स डाले हुए इसके अंदर तो आपको एक बार तो ट्रॉय करना चाहिए ना इसको यह जो पोमीग्रेनेट अंड वेनिगर वनेगर वाले श्यांपू है आपको पता है क Commander अपके आपको डिटॉक्सिपाई करेगा और यह जो पोमीग्रेनर आपको नैचुरल यह अपके बालों को सॉफ्ट बनायेगा स्मूूथ बनायेगा सिल्की बनायगा और growth होने में भी help होती है एक और चीज में आपको mention कर दूँ इसके purchase links आपको description box में मिल जाएंगे और मैंने इसको खूद नहीं खरीदा है यह मुझे oriental botanics वालों ने send किया था just for the review purpose लेकिन जब भी कोई भी product आता है ना मेरे पास उसको कम से कब मैं बहुत बार यूज करती हूँ बहुत बार मैं उसको यूज करती हूँ तब जाके आप लोगों के साथ रीवे बगारा शेयर करती हूँ जब तक मैं satisfied नहीं होती ना तो मैं उस वीडियो का अपने चैनल के उपर नहीं लेके आती इतना आप लोग ट्रस्ट किया करो ठीके फिलहाल मैं इसको यूज करती हूँ मुझे बहुत जादा पसंद आ रहा है आप देख सकते हैं आज मैंने इसे को यूज किया था हाँ मैं आपको एक और चीज बोलना चाहूँगी कि यह जब आप शैंपू यूज करता आपके बाल बहुत अच्छी तरसे साफ हो जाएंगे क्लीन हो जाएगा स्केल्प स्मूथ हो जाएंगे लेकिन आपको कंडिशनर ज़रूर यूज करना बाद में ठीके इसके साथ का बिल्कुल सेम इनका कंडिशनर भी है मैं आपको सरफ शैंपू मुझे मेरे पास आया था तो मैं आपको सरफ शैंपू यूज करके दिखाऊंगी लेकिन शैंपू के बाद आपको कंडिशनर लगाने की नीड होती है आपको उतने मतलब सॉफ्ट हो जाते बर टीरों कंडिशनर वाला काम शैंपू नहीं करता है ठीक है यह फैक्ट है और यह आपको समझना पड़ेगा शैंपू ले गए तो इसके साथ का कंडिशनर आप लोग जरूर खरीद लेना चलो फटबर से वीडियो को स्टार्ट करते ह आपको डिस्क्रिप्शन बाक्स वर मिल जाएंगे मैं आपको यूज करके भी दिखाऊंगे तो लेट्स किट स्टार्टीड यह है ओरियंटल बोटैनिक्स की तरफ से पॉमी ग्रेनेट वेनेगर शैंपू है यह आपके बालों को डी टॉक्सिफाई करेगा सॉफ्ट क्योंकि सिर्फ शैंपू तो सिर्फ अपना काम करता है लेकिन कंडिशनर जो एक्स्रा शाइन बाउंस देता है वह कंडिशनर ही दे सकता आप उसको जरूर च्राई करना उसके बाद इसके अंदर जो भी इंक्रीडियन्स डाले ना लाइक पॉमी ग्रेनेट और वेनेगर द पॉमी ग्रेनेट और वेनेगर का जो कॉम्बिनेशन है यह आपके बालों के फॉलिकल को प्रोटेक्ट करेगा साथ साथ में आपके हेर लॉस को भी प्रिवेंट करेगा यह में आपको अल्रेडी बता चुकी है यह प्रीमिच्वर ग्रेंग के उपर भी काम करता है आपके चर्कुलेशन को इंक्रीज करेगा जिससे अपके बाल स्ट्रॉंग हो जाएंगे ठिक हो जाएंगे और हैल्दी हो जाएंगे और इसके अज्ड़ अंदर आपको पॉमी ग्रेनिट वेनेगर के साथ साथ आरगन डाला हुआ है गोल्ड जोजबा ओल डाला है extra virgin olive oil है extract of oats डाला है, aloe vera है, green tea डाल रहा है, जो आपके बालों को definitely shine प्रवाइड करेगा, lusher प्रवाइड करेगा, softness देगा, strength प्रवाइड करेगा, और सबसे best part इस brand की ये है, no animal testing, natural and pure oils इन्होंने डाले है, no mineral oil, no SLS या sulfate, कुछ भी नहीं डाला है इन्होंने, no parabens, no silicone, ये सबसे अच्छे वली चीज है, ये वले ब्रैंड की आप इसको ज़रूर च्वाइड करो, 300 ml आपको ये वली क्वांटिटी मिल जाएगी, पंप के साथ आपको ये वले शैंपू मिलता है, इसका जो कंडिशनर है, बिल्कुल इसी के तरह दिखता है, वो भी आपको पंप के साथ मिलेगा, मैं आपको लिंक प्रोवाइड कर दूंगी, दोनों के तो आप देख लेना, और 6.99 रुपीज का ये वले शैंपू है, पर सा फ्लूड टाइप सा इसका टेक्श्चर है, और बेबी पिंक से कलर का, या फिर पॉमिग्रेनेट से कलर का ये शैंपू है, फ्रेग्नेंस इसकी बहुत ही जादी अच्छा आतीया, लाइक, हेर वाश करने के बाद में इसकी फ्रेग्नेंस इतनी सुंधर आतीया बालो में तो मैं तो आपको हाइली रिकमेंड करूँगी, मुझे बहुत जादा पसंद आई ये वला शैंपू राइट नौ आप देख सकते हो, मेरे बाल बहुत ही जादे मैसी हुए पड़े हैं, मैंने अपना हेर वाश करना है, ऑईलिंग की थी मैंने ओवरनाइट तो मैं यूज़ करूँगी और उसके लिए मैं ले रही हूँ एक मग, मग में मैं थोड़ा सा पानी डालूँगी और फिर उसके अंदर मैं डालूँगी शैंपू 2, 3 या 4 टाइमस मैंने उसको लिया था शैंपू को, क्योंकि मेरे बालो की लेंथ जादी है ना, फ्रेंगनस इसकी बहुत जादी अच्छी है, आप चाहो तो आप शैंपू को डिरेक्ट भी अप्लाई कर सकते हो सिर पे, ल पोर करूँगी और ये काफी अच्छी तरह से लेधर करता है, देख सकते हैं अब जैसे जैसे मैं पोर कर रह Month से कितनी अच्छी में लेधर कर लiden मेरे बालों पे सारे बालो को मैं अच्छी तरह से Clean करूँगी अज्ची तरह से के लिए अच्छी तरह से ताकि आपके स्कैल्प के उपर जितने भी गंदगी होती है धूल मिटी होती है जमी होती है वो एकदम साफ हो जाए और फिर जिसको मैं पानी के साथ क्लीन कर लूँगी अगर आपको रिक्वाइर्मेंट लगे तो आप सेकेंड टाइम यह वले प्र आपके बालों को यह सब को यह बिल्कुल सही कर देगा सॉफ्ट होगे मेरे बाल लेकिन आपको कंडिशनर जरूर अप्लाइग अगर वीडियो इचले लग तो प्लीज लाइक कर देना चाल को भी सब्स्क्राइब कर देना फ्रेंस अलने हम सब के साथ शेयर कर देना मेरी त अपना काम करेगा बालों को सॉफ्ट करेगा स्मूथ करेगा स्काल्प को क्लीन करेगा लेकिन कंडिशनर वो एक्स्ट्रा जो नरिश्मेंट प्रवाइड होती है एक्स्ट्रा जो सिल्किनस आपके बालों को मिलती है वो कंडिशनर से ही मिलती है ठीके तो आपको यह खरीद प्रवाइट कर दूंगे डिस्क्रिप्शन डॉक से आप जाके दरू चेकाट कर लेना तिल रेन बाई